SALMAN KHAN fans के लिए एक्चुअली मैं कह सकता हूँ ये बुरी न्यूज़ है, लेकिन ये कोई वीडियो उनके अगेंस्ट के लिए नहीं बनाया है मैंने। लेकिन एट प्रेजेंट मैं एक फ़ैन पेज देख रहा था, कॉरपोरेट शाहरुख खान के एक फ़ैन पेज था, वहाँ पे ये लिखा गया था कि मुझे याद करने दो आ, कितना हुआ इसका, 422 करोड़ दिखाया है ना इन्होंने, 60 और 70 more crore needs to beat Tiger 3 worldwide collection, ऐसा एक पोस्टर था। मतलब इन्होंने पूरी तैयारी कर रखी है चिढ़ाने की। ये एक आ, ये थी एक पोस्ट यहाँ पे मैं देख रहा था, और <coughs> जहाँ पे इन लोगों ने डॉग का पिक्चर दिखाया था सलमान को लेके। ये इतने गए गुजरे फैंस है, बात वो नहीं है, ये तो है ही, वो पता है, लेकिन बात ये है कि Dunki बीट करेगी Tiger 3 को। ये मैं बहुत पहले दिन बोला था कि ये दिखा देंगे ऐसा, क्योंकि मैं ये तुमको याद करो मैं क्या बोला था कि सलार का बजट जो है ये बढ़ाने की कोशिश करेंगे। हालांकि जब मेकर्स ने क्लियर कर दिया कि भाई पार्ट 1 पार्ट 2 का मिला के 400 करोड़ बजट, इनके पास आर्ग्यूमेंट के लिए कुछ बचा नहीं। 270 करोड़ में बनी हुई सलार पार्ट 1, हालांकि वो 200 करोड़ में ही बनी है, 70 करोड़ इसके पार्ट 2 का कुछ शूटिंग हुआ है उसको भी लगे, लेकिन नहीं भाई, जब ये रियलिटी एक्सपोज हुई है ना कि 270 करोड़ में बनी हुई सलार लगभग संडे को 400 करोड़ का नेट आंकड़ा क्रॉस कर रही है, Worldwide में 750 करोड़ के आसपास क्रॉस कर रही है। तो इनके पास, क्योंकि ये क्लैश में हारे, तो इनके पास अब एक बहुत बड़ा टॉपिक बचा है इसको टारगेट करने का। अब टॉपिक सलार से हटा के Tiger 3 पे लाने का, ये इनका काम है। क्योंकि अभी मैंने कल ही देखा, वो 15-16 घंटे पहले का ये अपडेट है। पहले सलार की बदनामी कर रहे थे, अब टॉपिक बचा नहीं, अब ये टाइगर पे आए। और ये मैं पहले ही बोला था कि ये बंदा कॉरपोरेट करे जो करे, ये Worldwide में Dunki को कम से कम साढ़े पाँच सौ छः सौ करोड़ दिखा के रहेगा। मैं गारंटी बोला था, पहले दिन पे बोला था, याद करो मैं। और नेट कलेक्शन में ये बोलते हैं ना रेंगते रेंगते ही क्यों ना हो, लेकिन ये कम से कम 300 से लेके सवा तीन सौ करोड़ का आंकड़ा करवा के रहेगा इस Dunki को। मैं बोला था, याद करो, पहले दिन बोला हुआ हूं मैं। तो अब देखो भाई सलमान के फैंस, बचना है आपको। <clears throat> सबसे बड़ा इसमें इशू क्या है मालूम है कि आप इसको टैकल भी नहीं कर सकते, क्योंकि भाई आपका जो स्टार है वो ऑनेस्ट है, हम्बल है, वो कॉरपोरेट नहीं करता है, तो भाई आप ही फंस जाते हो इस चक्कर में। अब उसकी जो फिल्म है वो 24 में आ ही नहीं रही है, 25 का इंतज़ार करना पड़ेगा, वो भी the bull के लिए, और वो भी करण जौहर ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड तो शाहरुख खान का है रेदर देन सलमान खान।
तो जैसे Tiger 3 में YRF का ज़्यादा फ्रेंड तो शाहरुख खान है, वैसे गेम हो गया था सलमान का पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर को बचाते बचाते। अब द बुल में भाई पाकिस्तानी गृह मंत्री को मत बचाना, मतलब फिर रह गए। मतलब भाई इन शॉर्ट सलमान को भाई स्टोरी देख के ही करना पड़ेगा और थोड़ा बहुत इससे सीख लो भाई, क्योंकि अभी तो दोस्ती बहुत दिख रही है ना, पठान का कैमियो था टाइगर में, ये था वो था, थोड़ी बहुत है ना दोस्ती, तो भाई सीख लो कॉर्पोरेट बुकिंग करना, क्योंकि वरना तो भाई हारते ही रहने वाले हो। क्योंकि भाई जो Dunki है इसका मैंने ऑलरेडी एक्सपोज किया है रियल कलेक्शन, <clears throat> ये मत भूलो, वो थिएटर ओनर्स के स्टेटमेंट्स भी मैंने आपको बताए हैं कि रियल में कलेक्शन कितना हुआ है, नेट कलेक्शन हुआ ही नहीं है अभी तक बजट को क्रॉस, 200 करोड़ बजट है या 80 करोड़ 120 करोड़ बोल रहे, मतलब इनके अंडर शाहरुख खान की जीरो वैल्यू है। रियलिटी ये है, रेड चिलीज की फिल्म है तो इसका मतलब ये नहीं रहता है शाहरुख नहीं लेता है, वो प्रॉफिट लेता है। प्रॉफिट तो तब लेगा ना जब कॉर्पोरेट बुकिंग खुद करने में जो पैसा जाता है, प्रॉफिट तो तब लेगा जब रियल में प्रॉफिट होगा। खुद के 120 करोड़ 130 करोड़ कौन छोड़ेगा, ये तो कोई देख ही नहीं रहा है। वैसे तो कुछ बहुत से बड़े बड़े पेजेस दो सौ ढाई सौ करोड़ बोल रहे हैं, लेकिन नहीं बजट, <clears throat> लेकिन नहीं मैं ओपनली बोल रहा हूँ 200 करोड़ मैंने सुना है एक जगह पे आर्टी, और बड़ा आर्टिकल है, बड़े आपका जो प्यारा तरण चाचा है ना उस टाइप का बंदे ने ही बताया है ये चीज़। तो भाई आप देख लो भाई, आपको टैकल करना है। अब <clears throat> Dunki तो मैं पहले ही बोला था कि Tiger 3 को हरा देगी, अब कैसे हराएगी कैसे नहीं वो आपको पता है, पर आप बचो आप, क्योंकि यही इशू है ना फिर कि आपका स्टार फिल्में नहीं है ला रहा है, अगर ला ही रहा है तो यार किसी का भाई किसी की जान, Tiger 3 का भी वो टॉपिक यार, Tiger 3 की एक सच में एक बात बोलता हूँ मैं, ये पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर यानी ये घटिया एंगल दिखने दिखाने से अच्छा ये था कि तुम इमरान हाशमी का कैरेक्टर कुछ अलग टाइप का दिखाओ और बॉडी बिल्डर विल्डर मारा मारी दिखाओ, क्या तुम ये अलग ही दिखाया भाई इन लोगों ने टॉपिक भी। उम्मीद करता हूँ कि कॉप यूनिवर्स ज्वाइन करे सलमान, और वो दबंग 4 और संग, सिंघम का कुछ ये लोग मिलन करना चाहते हैं ना, संगम, सिंघम 3 दबंग 4 कुछ ये आ, एक दूसरे के साथ, तो भाई वैसा करो कुछ, क्योंकि अभी तो फिल्में बहुत लेट आ रही है भाई। तो ये आपको क्या लगता है Dunki बीट करेगी या नहीं Tiger 3 को? <clears throat> मैं आपको बताऊँ कब तक ये दिखा देगा कि कर दिया बीट, 5 दिन रुक जाओ बस, बारह तारीख, बारह तारीख को Dunki बीट करेगी ऑफिशियली टाइगर को 3 को, Worldwide में हो। नेट कलेक्शन में शायद मुझे लगता है 15 तारीख को करेगी, तो कर लेगी भाई। अब ये मुझे मत बोलो कि भाई मैं एंटी सलमान हूँ, मैं तो फैक्ट बोल रहा हूँ और मैं फैक्ट को ही सपोर्ट करता हूँ, ये नहीं कि भाई और जो दिख रहा है ये कॉर्पोरेट वॉर्पोरेट, ये जोमेटो के साथ टिकट फ्री, अब मुझे खुद को यार ये स्विगी के साथ मिला था टिकट इसका फ्री भाई, 4 टिकट मिले, एक नहीं 4। पहले दिन ही मैंने आपको ये चीज़ें बताई थी। <clears throat> अब इसको भी आप कॉरपोरेट नहीं बोलते हो। रे भाई एक बोलो, एक लॉजिक लगाओ, स्विगी का मैक या फिर तुम्हारा वो मैकडोनल्ड हो, स्विगी और, और जो 20-25 साइट्स है वो भी 2-3 यूट्यूबर ने दिखाया आपको, वहाँ पे फ्री अवेलेबल है। जोमेटो, उनके ओनर को क्या लेना है भाई उस डंकी के टिकट्स को, वो क्यों ओनर क्यों लेगा, उनको क्या बांटने हैं? ये रेड चिलीज का ऑफर उनको है तो वो बांट रहे हैं, बात को समझो। खरीदे किसने, इन लोगों ने थोड़ी खरीदे हैं, खुद ही खरीदो खुद ही देखो, हो गया कलेक्शन, मजा है भाई। और एक लॉजिक है भाई, जो आदमी 24-25 करोड़ ऐसे दे, दे देता है ना मित्तल स्टार को कि ये ले चल ले ले आईपीएल में, वो बंदे को भाई 250-300 करोड़ डालने में कोई ये नहीं है। जिस आदमी की दुबई में खतरनाक प्रॉपर्टी, मुझे रियलिटी बहुत पता है, बिजनेसमैन अच्छा है शाहरुख खान, ये सब सलमान वलमान उसके सामने बिजनेसमैन के बिजनेस के चक्कर में बच्चे हैं भाई इसके सामने। बॉलीवुड में दो बहुत बड़े बिजनेसमैन, एक है शाहरुख खान, एक करण जौहर, कोई टक्कर नहीं ले सकता उनसे। 4 साल में शाहरुख खान ने कोई ये नहीं किया था, 4 साल में कॉरपोरेट बुकिंग क्या होती है, कैसे सक्सेसफुल होती है, क्या रेड्स वेड्स ना पड़े, इसका पूरा ये किया था। और आपको लगा कि बंदा ख़त्म हो गया। माइंड गेम रहते हैं सब, ये फ़ैन क्लब वगैरह ऐसे नहीं आए। मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ जो बहुत एक यूट्यूबर ने नहीं बताया होगा आपको, <clears throat> मैं बता देता हूँ। मेरे दोस्त के आपका एक इंसिडेंट से उत्तराखंड का एक इंसिडेंट बता रहा हूँ। वहाँ पे क्या हुआ, इन लोगों ने 25 टिकट बा-, बांटे, डंकी के सेकेंड डे की बात है, पहले नहीं बोल रहा हूँ मैं, सेकेंड डे की 25 टिकट बांटे। आप बोलते हो ना ये डंकी फैन क्लब क्या है, Dunki fan club, Dunki fan mania, Shahrukh fan mania, मैं बता देता हूँ। ये रेड चिलीज क्या करता है, 25 टिकट बांटे, मान के चलो कि मुझे 4 मिले थे उस दिन टिकट, हालांकि मैं उत्तराखंड का नहीं हूँ, मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ। वहाँ पे क्या हुआ था, 25 टिकट बांटे, 25 लोग इन्होंने इकट्ठा किए कि भाई चलो वेरी नाइस गाइज, आप जीते हो ये टिकट, बम्पर ऑफर बाकियों को नहीं मिलता है। तो इन लोगों ने क्या किया, 25 लोगों को जमा कराया, एक डंकी का पोस्टर दिया और ऐसे वो पोज करने को बोला, ए, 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 उसकी रोज़ की वो, तो मुझे पसंद नहीं है, पर मैं एक्चुअली देखा जाए तो मैं बहुत अच्छी कर सकता हूँ वो पोस्ट, <laughs> लेकिन वो रोज़ के लिए मैंने ऐसे किया, तो वो करने को बोला। और, और मुझे याद है चौथे दिन रेड चिलीज ने उत्तराखंड का, उत्तराखंड का ही था वो, हाँ, वो पो, वो पोस्टर मेनिया भी डाला कि डंकी फैन मेनिया, याद है ना ये लोग डालते हैं, 25 के 25 टिकट फ्री थे वो उस दिन के। अब सोचो भाई गेम कितना बड़ा है, ये गेम यहाँ पे है भाई, उसके फैंस जितने ज़ीरो है ना अकल में, उतना वो हीरो है, इसलिए ये होता है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि सलमान भी कॉर्पोरेट बुकिंग करे, अक्षय कुमार भी करे, सब लोग करे ये लोग, ताकि कलेक्शन जब आएंगे ना सबके। और इससे हो क्या रहा है मालूम है, इनको लगता है बॉलीवुड इज बैक, घंटा बॉलीवुड इज बैक, बुरी हालत आज भी इनकी।
एनिमल और गदर टू के वक्त जितना कलेक्शन रियल भीड़ दिखी थी ना, मुझे नहीं याद कहीं पे दिखी थी, पठान के वक्त दिखी थी। ये मैं खुद एग्री करता हूँ। अगर मैं शाहरुख के अगेंस्ट होता ना तो मैं ये चीज़ नहीं एग्री करता। ओवरसीज का पठान का नहीं पता मुझे, घ भारत में दिखी थी भीड़, मैं खुद बोल रहा हूँ ये। लेकिन जवान और Dunki छोड़ ही दो भाई। और हमने जवान के वक्त चार स्टेट्स को ट्रैक किया है, <clears throat> बताने की ज़रूरत नहीं है आपको। और Dunki को लेके तो भाई ट्रैक करने की ही ज़रूरत नहीं, वो तो ओपनली ट्विटर पे गेटी गैलेक्सी के ओनर ने भी एक्सपोज कर दिया, जो इसका फैन बना पड़ता था एक टाइम पे। अक्षय कुमार को टॉन्ट मारा था उसने, सेल्फी डिजास्टर गई थी तो। तो ऐसे लोग भी इग्नोर अब अगेंस्ट आ रहे हैं। मतलब सोचो कि थिएटर ओनर्स को भी कितना लॉस होता है इस चीज़ का। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बाकी आपकी चॉइस है, मानो ना मानो फ़र्क नहीं, घंटा पड़ता है मुझे। गाली बिंदास दो, फ़र्क नहीं पड़ेगा, सच्चाई नहीं बदलेगी, मैं सच के साथ हूँ। अगर इसके रियल कलेक्शन होते ना मेरे भाई, मैं सामने से इसके फैंस उतना सेलिब्रेट नहीं करते उतना मैं करता, क्योंकि मुझे याद है डॉन टू के वक्त और रईस के वक्त जितना मैंने सपोर्ट किया था ना, मुझे नहीं याद किसी ने भी किया होगा इस फिल्म को, इसके फिल्म्स को। तो मैं जितने इसके एक्शन का फैन था, भले ये डबल बॉडी डबल करे या कुछ भी करे, लेकिन मुझे हमेशा से इसको ना वो विलनियस टाइप के रोल, रो, रोल में देखना पसंद था। इवन पठान में भी उसका भले रोल पॉजिटिव है, लेकिन जो स्वैग है ना वो मुझे अच्छा लगा था, जवान में भी। बट जब वो चार स्टेट्स में हमने क्लियर किया ना, वो ट्रैक किया ना जवान का, मन से उतर गए भाई सब कुछ। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। और एक बात ज़रूर बोलूँगा, ये जो Worldwide कलेक्शन <clears throat> आज भी जवान नीचे है ना, आ, सबसे पहले तो अभी टॉप पे है वो दंगल। हालांकि दंगल कैसे मुझे आज तक बिलीव नहीं इस चीज़ पे, लेकिन है। बाहुबली टू है सेकंड नंबर पे Worldwide पे, उसकी भीड़ बहुत तगड़ी थी भाई। आर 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 तीन नंबर पे, के जी एफ टू चार नंबर पे और पाँच नंबर पे Worldwide में जवान है। लेकिन सच बोलता हूँ, और छः पे पठान है, लेकिन सच बोलता हूँ पठान की भीड़ जवान से कई गुना ज़्यादा थी। जवान को भीड़ ही नहीं थी। और ये टॉप फाइव में भी कैसे आई है Worldwide में पाँच नंबर पे जवान, मुझे आज तक नहीं पता। जो बिलीव करना है मत करो, लेकिन भाई सलमान के फैंस को अब बचना तो पड़ेगा भाई इस चीज़ से। शेयर करो एटलीस्ट वीडियो।